आपको जाद होगा कि पाकस्तान सपॉंसर जो टेरिजम है उसको वो नए नए चेरे परदान करने की कोशिश में हमेशा रहते थे और पिछले कुछे करसे में एक दो ग्रूप ऐसे नए फ्लोट किये गए जिनके जरीए से जैशे महमद जो के पाकस्तान का टेरिस्ट आउट्फित है लश्करे तौइबा जो के पाकस्तान का टेरिस्ट आउट्फित है वहां की सरजमीन से काम करता है कि लिए इनकी की हुई अतंकी कारवाईयों को दैशतवादी की कारवाईयों को लोकल नाम देने के लिए जहां पर नए आउटफिट जो है वो खड़े किये गए उसमें टी एरफ के नाम से एक आउटफिट आया दर जिस्तेंस फ्रंट जो लश्क्रे तौबा का एक फ्रंट ह है लोकल नाम है जितनी कारवाईयों लश्क्रे तौबा बिछले अर्से से कर रहा है वो लश्क्रे वो टियरफ के नाम पे जहां पर वोन की जाती थी उसके लावा जैशे महम्मद जो दूसरा ड्रेंड़ेट टैरेस्ट आउटफिट है पाकस्तान का उन्होंने नयने यहां पर ग्रुप खड़े करने की कोशिश की जिसमें एक ग्रुप हाल ही में अगस्त 20 से एक्टिव हुआ लश्क्रे मुस्तफा के नाम से इनकी ट्रैकिंग कश्मीर की तरफ से काफी लंबे अर्से से दोनों ने खड़े हुए ग्रुप्स की लीडर्शिप की की जा रही थी की चीफ कमांडर यो है उनको पक्ड़ लिया गया है उन में से एक जो चीफ कमांडर है इसका हदैतुला मलिक नाम है हदैतुला मलिक जैश का अब जसमें ने कहा कि जो लोकल आउटफिट लश्कर मुस्तफा है उसको लीड कर रहा था और पिछले काफी अर्से से वो एक्टव था मिल्टन्सी रिलेटड कारवाईयों में काफी लंबा अर्सा वो जी डवल्यू का काम करता रहा और उसके बाद एक्टव मिल्टन्ट बनके जैश के साथ जैश के डिरेक्शन के उपर उसने नया एक आउटफिट त्यार किया वो फिट त्यार करने के बाद साथ किश्मेर के एरिया में अतंकी कारवाईयां लगलग तरे की करता रहा और अभी इस ताक्वे था कि जमूं के से अरिया के अंदर आपना हाइड ओडाट अपना अधा त्यार किया जाए ताकर अतनकी कारवाईयां किश्मीर के साथ साथ जमू के एरिया में भी की जा सके और उसके लावा पाकस्तान से जो हत्यार अलग अलग जरिये से आते हैं जाए वो बॉर्डर से किसी मेरिटन्स के थुरू आएं जो टनल्स खोदी गई उसके थुरू बेज़े जा फिर ड्रोल्स के एक और नेटवर्क खड़ा किया था जो पंजाब के साथ मिलके जो इसके साथी हैं उनके जरिये से बिहार से वेपन मगवाने का नेटवर्क के खड़ा किया था और बिहार से अभी तक साथ से जादा पिस्टल जो हैं वो लाए जा चुके हैं और अलग लग अतनकी लड़के जो पुझाब में लग लग यगा पे पढ़ते हैं उनको शामल किया गया और जब जब उनकी जरूरत पढ़ती है किसी कारवाई के लिए जम्मों में जा किश्मीर में जा बाहर से वैपन को टांस्पोर्ट करने के लिए उनका इस्तेमाल किया गया जैसे जी आईडी इसके लावा आपको जाध होगा कि 2018 में बहुत सारे अतनकी कारवाईयों में जैसे महम्मद शामल था बहुत सारे दैशतगर्द पाकिस्तान की तरफ से एक टनल के जरिये से जहां पर आते थे और उस टनल के जरिये से जो अतनकी आते थे उनको रसीव करने के लिए आशिक नेंगरू को नाम का किश्मेरी दैशतगर्द आता था यह उसका असोसेट रहा और किसी एक स्टेज के उपर आशिक नेंगरू को दसंबर 19 के आसपास उसको जहां से टनल के जरिये से परवार के समेत जिस टनल से तंकवादियों को ला जाता था उसी टनल से परवार समेत उ है आशिक नेंगरू अबी पाकस्तान से पाकस्तानी जन्सियों के शारे पर देशतगर्दी को डिरेक्शन दे रहा है और देशतगर्दी की प्रवस है उन्हें रियात की रैकी करता है फिलम बनाता है और फिलम बनाके पाकस्तान अपने हैंडलर को भेजी जाती है जिसका मत्रब यह हुआ कि जह जम्मू कुश्मीर के साथ साथ देली के अंदर भी अपने टार्गट जिनको यह निशाने पे लाना चाहते थे खासवार प्रवस्तान की जन्सी ने खास्तों पर जैशे महमंद ने बना रखा था तो यह बहुत बड़ी कामजाबी है जिसके चलते जह जो भदैतुल्ला के पकड़े जाने के बाद इन चीजों का खलासा हुआ एक बैंक लूटा गया था नौंबर 20 में शोपियां की अरिया में इसी का हाथ है इसकी निशानदेई पर अभी तक इसके चार एसोसियेट पकड़े गए हैं इसकी वाइप भी उसमें शामल है बाकी तरह एसोसियेट भी पकड़े गए हैं और पुलीस की बाकी की कारवाई अभी जमो किश्मीर में जमो जिला की पुलीस और अनंगरा की पु बारा और तेरा की रात को जो दूसरा तंकी पकड़ा गया है जिसका नाम जहूर है जहूर आथर इसका नाम है इसको खालिद भी कहते हैं और साहिल भी नाम है इसका लश्क्रेत अबा की फ्रंट को जो रन कर रहा था टी आरेफ को ये टी आरेफ के चीफ ता ये भी बहुत लंबा अरिसा पहले खुद ओजी डबलीओ के खाते में काम करता रहा इसकी बड़ी बात ये है कि ये बहुत पुराना ट्रेंड मिलिटेंट है दो यार दो में जे हजबल मुझाईदिन के साथ कांग करता था यहां से बॉर्डर पार गया था बॉर्डर पार जाकि पाकस्तान में ट्रेनिंग हासल करी थी और जब वापस लॉट के आया था तो पांच फॉरेंट टैरिस्ट जोरी के रूप से लेकर करके ये वापस आया था उसके बाद ये लगपाग पांच साल एक्टव रहा और दो यार शे में इसने स्रेंडर कर दिया था और स्रेंडर करने के बाद ये अराम से बैठा था मगर इसकी अक्टिवेशन दो यार उन्नीस के अंदर दबारा होगी और 2019 के अंदर जो इसके हैंडलर पाकस्तान में बैठे जो जानते थे इसका पोटेंचल क्या है उन्होंने इसको नया उट्फिट जो बनाया TRF उसकी जो कमांड उसके हाथ में दी और TRF के चीफ का भी ये काम कर रहा था इसने अपना काफी बड़ा डेटवर्क कश्मीर के अंदर पैदा कर दिया जिसमें से आठ लोगों की पैचान अभी तक हो चुकी है उसमें से कुछ लोग पकड़े जा रहे हैं उनकी इंटरोगेशन कश्मीर वाली साइट पर शुरू हो चुकी है और यह जब पकड़ा गया क्योंकि इसको सरंडर्डर मिल्टट होने के नाते इसके उपर कोई शक नहीं था इसकी अभी तक की जो डॉल्मेंट सामने आई है कुलगाम में तीन बीजेपी के जो एक्तविस्ट हैं उनको मारा गया था उसमें इसकी समुदियत थी जे खुद उसमें शामल था उसके लावा कुपकरणाग की एरिया में पुलीस की एक जवान को हलाक किया गया था उसमें भी जे शामल था इसकी पूछता शभी काफी शिद्रत्य दारी है और मैं जे समझता हूँ के जिस लेवल पे ये उपरेट कर रहा था इसकी काफी सारी और अतंकी गतिविद्यों का पता इसमें से चलेगा तो आपके सामने तीन बड़े उपरेशन का खलासा हुआ जिसमें जैशिब हम्मद का फ्रंट लश्क्रे मुस्तफा लश्क्रे तौबा का फ्रंट टी आरेफ दर येस्टन्स फ्रंट और इसके साथ एक और नए आउटफिट जिसको पाकस्तान फिर से सक्रिय करने की कोशिश में है जिसको अलबदर कहते हैं अलबदर का जिसने आईडी जहां पर लाके जम्मू शेर में किसी भीड़ वाले लाके में लगाने की ताक में थे उससे पहले ही पुलीस ने उसको पकर लिया जिससे बहुत बड़ा हाथसा तल गया पिछले दो रोज से हम लोग बहुत बड़ी अलर्ट साउंड करके चल रहे हैं कि जम्मू किश्मीर में इस बात की लग-लग अजंसी से और पुलीस के गरिये से रपोर्ट आ रही थी कि यह कोई ना कोई बड़ी जो कारवाई आज के दिन पुलवामा के टैट के दिन दूसरी नवर्सरी के दिन कहीं न कहीं जाम देगे कि मैं मभारिक बात देता हूँ अपने पुलीस को और अपने सब मेंबर्स को जिनों ने इन अपरेशन में हिस्सा लिया बहुत बड़ा हादसा होने से रोका और दो चीफ कमांडर्स को पकड़ा जिनोंने बहुत सारी तंकी कारवाईयां पहले करी हैं और बहुत सारा नेट